Welcome to sociology classes. मैं हूं आपका दोस्त Shibu. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Social institutions के बारे में। हम सभी सोसाइटी में रहते हैं, हम सोशियोलॉजी में सोसाइटी को स्टडी करते हैं, सोसाइटी के जो तौर तरीके हैं, इसका जो स्ट्रक्चर है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। हमारा सोसाइटी का जो फाउंडेशन है, ये फाउंडेशन तैयार होता है Social institutions के द्वारा। इस वजह से हमें Social institution को बहुत अच्छी तरीके से समझना होता है, खासकर सोशियोलॉजी को समझने के लिए सोसाइटी किस तरीके से बनती है, यहाँ पर क्या-क्या अलग-अलग चीज़ें हैं, क्या-क्या स्ट्रक्चर्स है, पैटर्न्स है, ये सारी चीज़ें समझने के लिए हमें Social institutions को समझना ज़रूरी है। आज के क्लास में इसी चीज़ को हम डिस्कस करने वाले हैं, समझने वाले हैं। आज के क्लास में हम Social institution क्या है, इसको अलग-अलग थिंकर्स ने किस तरीके से डिफाइन किया है, इसके बारे में जानेंगे। फिर देखेंगे Characteristics और Functions of Social institutions, और बाद में देखने वाले हैं Major Social institution. कुछ जो Major Social institution है जो हमारे सोसाइटी के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, इनको हम थोड़ा बहुत डिस्कस करने वाले हैं। तो आज के क्लास में ये सारे टॉपिक्स को हम कवर करने वाले हैं। तो चलिए आज का ये जो क्लास है हम शुरू करते हैं। पहले हम जानते हैं कि ये जो Social institution है ये बेसिकली है क्या, इसको हम किस तरीके से डिफाइन करते हैं। Social institutions are the standardized pattern of behavior and organization in a society that fulfill basic social needs. यानी कि Social institutions वो, वो सारे स्टैंडर्डाइज्ड पैटर्न ऑफ बिहेवियर है, या फिर वो सारे ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर्स है जो हमारे सोसाइटी की बेसिक नीड्स को फुलफिल करती है। हमारे सोसाइटी में सोसाइटी का कुछ नीड्स होते हैं, हर इंसान का, हर इंडिविजुअल का कुछ नीड्स होती है। इन सारे नीड्स को जो फुलफिल करेगा वो होगा हमारा Social institutions. ये Social institution बहुत सारे हैं, अलग-अलग सोसाइटीज़ में Social institutions का काम भी अलग होता है, पैटर्न भी बदलते रहते हैं, लेकिन Social institution हम हर जगह पर देखते हैं, क्योंकि ये जो Social institution है ये हमारे सोसाइटी का फाउंडेशन तैयार करते हैं। हर जगह पर हमारे सोसाइटी का एक फाउंडेशन होता है और वो होता है हमारा Social institutions. अब सबसे जो इम्पोर्टेंट बात हमें याद रखनी है, Social institution में एक ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर होता है और एक पैटर्न ऑफ बिहेवियर भी होता है। अब ये ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर क्या है? हमारा सोसाइटी जिस तरीके से काम करेगा उसका एक स्ट्रक्चर तैयार होता है। वहाँ पर हम बहुत सारे चीज़ें देखते हैं, जैसे हमारा Family होगा, वहाँ पर Family में हम किनशिप पैटर्न्स देख सकते हैं, वहाँ पर शादियों का कुछ रूल्स होते हैं, यानी कि यहाँ पर हम सोसाइटी में कुछ स्ट्रक्चर्स देखते हैं, कौन किसको किस तरीके का शिक्षा देगा, ये सारे चीज़ें भी हम एक स्ट्रक्चर में देखते हैं। यहाँ पर लोगों का एक पैटर्न ऑफ बिहेवियर होता है। ये सारे चीज़ें हमारा सोसाइटी किस तरीके से फंक्शन करेगा, यहाँ पर लोग किस तरीके से एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करेंगे करेंगे, इनको कंट्रोल करता है। ये जो स्ट्रक्चर है, इसी स्ट्रक्चर को हम बेसिकली Social institution कहते हैं। इंस्टीट्यूशन यानी कि कोई भी एक संस्थान जहाँ पर हम जाके कुछ ना कुछ सीखते हैं, जैसे स्कूल, कॉलेज, यहाँ पर जाकर हम कुछ ना कुछ सीखते हैं। इसी तरीके से Social institution यानी कि हम जहाँ पर सोसाइटी के तौर तरीके समझते हैं, सोसाइटी किस तरीके से चलती है, सोसाइटी किस तरीके से फंक्शन करती है, यहाँ पर हमें रहने के लिए किस तरीके का बिहेवियर करना चाहिए, ये सारी चीज़ें जिस तरीके से कंट्रोल होता है, जिस इंस्टीट्यूशन के माध्यम से कंट्रोल होता है, उसको हम कहते हैं Social institution. ये जो Social institution है ये एक बहुत बड़ा ब्रॉड टर्म है। हम सोशियोलॉजी में पहले भी देख चुके हैं कि किसी भी एक टर्म को हमें डिफाइन करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। इसी तरीके से Social institution को भी हम एक डायरेक्ट ऐसा कोई डेफिनेशन नहीं है जिसके द्वारा हम Social institution को डिफाइन कर पाएंगे। अलग-अलग थिंकर्स है, अलग-अलग थिंकर्स ने Social institution का अलग-अलग डेफिनेशन दिया है। यहाँ पर कुछ थिंकर्स है जिनका डेफिनेशन मैंने दी है। यहाँ पर मैकाइवर और पेज ने कहा है ये जो इंस्टीट्यूशन है ये basically organised way of doing something है, यानी कि हम जब भी कोई काम करते हैं, जब इसको ऑर्गेनाइज वे में करने की कोशिश करते हैं तभी उसको कहा जाता है इंस्टीट्यूशन। यहाँ पर आप अगर बाकी थिंकर्स के भी डेफिनेशन देखोगे तो यहाँ पर सबसे कॉमन जो बात है वो है ह्यूमन नीड्स, यानी कि लोगों की नीड्स को फुलफिल करना, लोगों का जो सोशल नीड्स है, ह्यूमन बेसिक नीड्स है, ये सारे चीज़ों को फुलफिल करना। इन सारे चीज़ों को फुलफिल करने के लिए हमारे सोसाइटी में हम बहुत सारे norms, values, status, role, group, ये सारे चीज़ें देखते हैं और इन सारे चीज़ों को एक स्टेबल वे में यूज़ करने का जो सिस्टम है उसको ही हम बेसिकली इंस्टीट्यूशन कहते हैं। अब Social institution को समझने के लिए हमें उनका Characteristics को अच्छी तरीके से समझना होगा, तभी हम जाकर Social institution को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे कि हम कौन सी कौन सी वो चीज़ें हैं जिनको हम इंस्टीट्यूट कह रहे हैं।
यहाँ पर Social institution जो होगा वो stable position and permanent structure होगा। यानी कि हम सोसाइटी में बहुत सारे स्ट्रक्चर है देखते हैं, लेकिन हर जो स्ट्रक्चर है वो परमानेंट नहीं होता है। जो Social institution होंगे वो बेसिकली परमानेंट होंगे। यानी कि जैसे हमारा Family, Family मैरिज, ये जो इंस्टीट्यूशंस है ये परमानेंट है। जो व्यक्ति इसको फॉलो कर रहा है, जिसने भी इसको बनाया है वो मर चुका है, लेकिन ये Family का जो पैटर्न है, Family का जो काम है, ये चीज़ चलती आ रही है। यानी कि ये परमानेंट स्ट्रक्चर है और ये एक स्टेबल पोजीशन बिलोंग करता है। यानी कि ये स्ट्रक्चर को हम बदल नहीं सकते हैं। यहाँ पर हम हमारे इच्छा अनुसार चीज़ों को हम चेंज नहीं कर सकते हैं। ये चीज़ें जनरेशन टू जनरेशन चलती जाती है। फिर Social institutions जो है वो fulfilment of specific needs and goal के हिसाब से काम करते हैं। यानी कि कुछ लोगों का स्पेसिफिक नीड होता है, कुछ लोगों का ज़रूरतें होती है, इन सारे ज़रूरतें को फुलफिल करने का काम करता है Social institutions. हम सभी सोसाइटी में रहते हैं, हम कभी भी आइसोलेशन में नहीं रह सकते हैं। हम अकेला हमारी पूरी ज़िंदगी बिता नहीं सकते हैं। हमारे कुछ ज़रूरतें होती है, हम लोगों से कुछ चाहते हैं, लोगों से लव चाहते हैं, अफेक्शन चाहते हैं, इस तरीके का बहुत सारे रिलेशनशिप है। हम इमोशनल स्टेबिलिटी चाहते हैं। ये जो सारे नीड्स हैं हम अकेले कभी भी फुलफिल नहीं कर सकते हैं। ये सारे नीड्स और गोल्स हमें कौन फुलफिल करने में सहायता करेगा? ये करेगा हमारा Social institution. जैसे हमारा Religion होता है, हमारा स्पिरिचुअल पीस और हमारा जो Education है वो नॉलेज और स्किल्स के बारे में देखता है। मैरिज हमारे Family को आगे बढ़ाने के लिए काम करता है। इसी तरीके से अलग-अलग जो Social institution है उसका स्पेसिफिक नीड्स और गोल होते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं परमानेंट बिहेवियर पैटर्न, यानी कि जो भी बिहेवियर पैटर्न है ये परमानेंट होता है। यहाँ पर हम इसको बदल नहीं सकते हैं, ये चेंज को रेजिस्ट करता है। जैसे हमारा Family, Family का जो पैटर्न है इसको हम बदल नहीं सकते हैं। इसका मेन काम होता है, पर्पस होता है जो फ्यूचर जनरेशन है इनको सोशलाइज करना, इनको कल्चर ट्रांसमिट करना। ये जो चीज़ है ये हम फटाक से बदल नहीं सकते हैं। इस वजह से ये जो पैटर्न है ये परमानेंट बिहेवियरल पैटर्न है। मैरिज का जो इंस्टीट्यूशन है ये जिस जगह पर जिस तरीके से चल रहा है उसी तरीके से ही कंटिन्यू होता है। हम चेंज नहीं ला सकते हैं इसमें, ये चेंज धीरे धीरे आता है। ये चेंज सोशल जो इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं ये सोशल चेंज को रेजिस्ट करते हैं। यहाँ पर हमारे सोसाइटी में स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है ये Social institutions.
यहाँ पर हम इंटरडिपेंडेंस एमोंग इंस्टीट्यूशंस भी देख सकते हैं, यानी कि हमारा सोसाइटी में बहुत सारे Social institutions है, वो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, वो एक दूसरे के बिना अधूरे हैं। जैसे हमारा Family है, Family हमारा Economy का जो इंस्टीट्यूशन है इसके साथ मिला हुआ है। साथ ही साथ हम यहाँ पर मैरिज का भी इंस्टीट्यूशन देखते हैं, किनशिप का भी इंस्टीट्यूशन देखते हैं। ये सारे एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। यहाँ पर हम इंटरडिपेंडेंस देखते हैं इनमें। फिर हम देखते हैं sites of major social problems. यहाँ पर जब हम एक Social institution में कुछ प्रॉब्लम देखते हैं, अगर कोई भी प्रॉब्लम देखा गया तो बाकी जो इंस्टीट्यूशन है वहाँ पर भी हम प्रॉब्लम्स देख सकते हैं, वहाँ पर भी बदलाव देखा जाता है। जैसे हम सोसाइटी में Economy में बदलाव जब देखते हैं तो हमारा Family स्ट्रक्चर में भी बदलाव आता है। जब Government का पॉलिसीज में बदलाव आता है हमारा Family में भी बदलाव देखा जाता है। जैसे सरकार जब हमारा जो भी पॉपुलेशन के लिए जो पॉलिसी बनाई है, जो हमारे पॉपुलेशन कंट्रोल करने के लिए जो भी पॉलिसीज बनाते हैं, ये इसका इम्पैक्ट हर Family के ऊपर पड़ता है। यानी कि यहाँ पर हम एक जगह पर जब कोई प्रॉब्लम देखते हैं उसका उसका इम्पैक्ट बाकी जगहों पर भी देखा जाता है। यहाँ पर जब हम एक इंस्टीट्यूशन को बदलते हैं तो बाकी इंस्टीट्यूशन में चीज़ें ऑटोमेटिकली बदलती जाती है। जैसे हम Economy में जब बदलाव आता है तो हमारा Family स्ट्रक्चर प्रॉब्लम में आता है, हमारा Education सिस्टम में भी बदलाव आते हैं। इस तरीके से एक चीज़ दूसरे चीज़ को चेंज करता जाता है। ये सारे जो Characteristics है ये हमारे Social institutions के हैं। ये सारे Characteristics अगर अगर किसी चीज़ में होगा तब हम उसको कहेंगे Social institutions. अब देखते हैं Functions of Social institutions. हमने बहुत सारे Characteristics के बारे में बात की है, लेकिन ये जो Social institution है ये हमारे सोसाइटी का स्ट्रक्चर है, ये हमारी सोसाइटी का बेस होता है। अब इसका कुछ स्पेसिफिक पर्पस भी होता है, जैसे प्रिजर्वेशन ऑफ ह्यूमन रेस। हमारा जो ह्यूमन रेस है इसको बचाए रखने के लिए ये Social institution बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे मैरिज, Family, किनशिप, ये सारे चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर अगर एक सिस्टमेटिक वे में हम नहीं चले, हमारा एक सिस्टम नहीं रहा, तो हमारा ह्यूमन रेस को प्रिजर्व करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। लोग एक दूसरे के साथ लड़ेंगे। इस ये सारे चीज़ें रेजिस्ट करने के लिए हमें Social institution बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर है ट्रांसमिशन ऑफ कल्चर। जब हम कल्चर के ट्रांसमिशन की बात करते हैं, यानी कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में चीज़ें ट्रांसमिट करने की बात करते हैं, तब हमारे लिए Social institution बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। जैसे यहाँ पर हमें हेल्प करते हैं Family, फिर आता है हमारा Education, ये सारे कल्चर को ट्रांसमिट करने में मदद करते हैं।
फिर हमारे कुछ बेसिक नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए भी ये Social institution ज़रूरी है। जैसे मैरिज के वजह से हमारे सोसाइटी में स्ट्रक्चर में एक स्टेबिलिटी आती है। यहाँ पर मैरिज के वजह से लोग एक दूसरे के लिए लॉयल रहते हैं और हमारा सोसाइटी एक अच्छी तरीके से स्मूथ तरीके से रन कर सकता है। इसी तरीके से हमें अलग-अलग बेसिक नीड्स को फुलफिल करने के लिए अलग-अलग इंस्टीट्यूशन की ज़रूरत होती है। फिर है सोशल सॉलिडरिटी, यानी कि सोसाइटी में लोगों के बीच में सॉलिडरिटी बनाए रखने के लिए, लोगों के बीच में एकता बनाए रखने के लिए Social institutions ज़रूरी हो जाती है। फिर देखते हैं हम मेंटल एंड फिजिकल सिक्योरिटी। हमारा मेंटल और फिजिकल सिक्योरिटी के लिए हमारा Social institution ज़रूरी है। इसमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो हमारी Family है। Family हमें मेंटल सपोर्ट सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है और फिजिकल सिक्योरिटी जो है वो हमारे Government प्रोवाइड करता है, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूट प्रोवाइड करती है, Family भी प्रोवाइड करती है। इस तरीके से हमारे सिक्योरिटी के लिए भी हमारे Social institutions ज़रूरी है। फिर लोगों के वेलफेयर और डेवलपमेंट के लिए खासकर Government की ज़रूरत होती है। यहाँ पर पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस, फिर आते हैं हमारा जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, Government, ये सारे जो चीज़ें हैं वो हमारे सोशल वेलफेयर के लिए काम करते हैं और लोगों के डेवलपमेंट के लिए काम करते हैं। इस वजह से हम कह सकते हैं कि Social institutions हमारे सोसाइटी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इनका बहुत सारे इंपॉर्टेंट फंक्शन है। इस वजह से हमें Social institution को अच्छी तरीके से बजाय रखना होता है और सोसाइटी के अच्छी तरीके से फंक्शनिंग के लिए ये जो Social institutions है इनका अच्छी तरीके से फंक्शन करना भी ज़रूरी हो जाता है। अब देखते हैं Major Social institutions. वैसे तो बहुत सारे Social institutions है हमारे सोसाइटी में, लेकिन इसमें से जो मेजर इंस्टीट्यूशन है यानी कि जो हमारे लगभग हर सोसाइटी में हमें मिलता है, हर जगह पर हमें देखने को मिलता है और जिनका इन्फ्लुएंस सबसे ज़्यादा होता है, इनमें से ये पांच है, जहां पर हम Family, Education, Government, Economy और Religion को देखते हैं। अब ये जो Family है, Family हमारे एक बेसिक यूनिट होता है हमारे सोसाइटी का। Family की वजह से ही हमें फिजिकल और इमोशनल केयर मिलता है, हमें एक जगह मिलती है। जब हम जन्म लेते हैं तभी से हमारा एक सोसाइल सोशलाइजेशन का प्रोसेस चालू हो जाता है और हम सोसाइटी का एक हिस्सा होते हैं इस Family के द्वारा ही। ये Family हमारे लिए नॉर्म्स और वैल्यूज़ तैयार करती है। हम जिस तरीके से सोशलाइज होंगे उसी तरीके से हमारा नॉर्म्स और वैल्यूज़ क्रिएट हो, होंगे। इसी वजह से Family बहुत इंपॉर्टेंट एक Social institution है और ये हर जगह पर देखने को मिलता है। फिर हम देखते हैं Education. Education सिस्टम हमें स्किल्स और नॉलेज के द्वारा टीचिंग देने के लिए बहुत माहिर है, यानी कि हमारा स्किल्स किस तरीके से होंगे, हमारा नॉलेज किस तरीके से होगा, ये सारे चीज़ें डिसाइड करता है Education. इस वजह से Education अगर बेहतर होगा, Education सिस्टम अगर बेहतर होगा, ये अगर एक रेस्पॉन्सिबल सिस्टम होगा, तब उनके जो लोग होंगे, उसके अंडर में जो भी लोग होंगे, उनके डेवलपमेंट बहुत फास्ट होगा। फिर हम देखते हैं Government. Government हमें लॉ एंड ऑर्डर प्रोवाइड करती है, यहाँ पर सिटीजन को प्रोटेक्ट करने का काम करती है। साथ ही साथ बहुत सारे एसेंशियल सर्विसेज है जो हमें Government प्रोवाइड करती है। फिर हम देखते हैं Economy. Economy हमें एक ऐसा स्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है जिसके द्वारा हम फूड, शेल्टर, क्लॉथिंग और अलग-अलग तरीके का सर्विस पाते हैं। इस वजह से किसी भी एक सोसाइटी का अगर इकोनॉमिक कंडीशन बेहतर रहा तो वो सोसाइटी बहुत ज़्यादा ग्रो करती है। यहाँ पर हम इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन का जो इम्पोर्टेंस है ये बहुत ज़्यादा देखते हैं। फिर हम देखते हैं Religion. Religion लोगों के बीच में एक अवेयरनेस क्रिएट करती है, लोगों को एक मीनिंग देती है और एक पर्पस प्रोवाइड करती है अपने लाइफ के लिए। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो, जो उनके लाइफ का मीनिंग नहीं ढूंढ पाते हैं। ये जो Religion है उनको एक पर्पस देता है अपने जीने के लिए, उनको एक सेंस ऑफ मीनिंग प्रोवाइड करती है। यहाँ पर बेसिकली जब Religion की बात करते हैं, ये एक मॉरल फ्रेमवर्क के जैसे काम करती है जो कोई भी एक इंडिविजुअल या फिर कम्युनिटी को एक मीनिंग प्रोवाइड करती है, उनको एक पर्पस देती है। इस वजह से Religion का इम्पोर्टेंस भी हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा होती है। ये जो पांच Social institution है ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। जब हम एग्ज़ाम की बात करते हैं, इनके साथ-साथ हमारे लिए मैरिज, किनशिप, ये सारी चीज़ें भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के क्लास में हम यहाँ तक डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे अलग-अलग इंस्टीट्यूशन के बारे में, एक-एक करके सारे इंस्टीट्यूशन को हम कवर करने की कोशिश करेंगे और इन डिटेल एक-एक इंस्टीट्यूशन में क्या-क्या टॉपिक है, कौन सी कौन सी चीज़ें हमें स्टडी करने होंगे, उनका अलग-अलग टाइप्स, ये सारे चीज़ें हम एक-एक करके देखने वाले हैं। तो आज का क्लास यहाँ तक ही है। अगर क्लास अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।